आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
इस क्वेश्चन में हमें दिया है कि लेंज के नियम को लिखिए। हमें क्या लिखना है? लेंज के नियम के बारे में बताना है। तो लेंज का नियम क्या कहता है? अगर हम इसको देखें तो लेंज का नियम हमारा कहता है, तो हमारा लेंज का नियम क्या कहता है कि किसी परिपथ में वैद्युत वाहक बल अथवा प्रेरित धारा की दिशा सदैव ऐसी होती है कि यह उस कारण का विरोध करती है जिससे यह स्वयं उत्पन्न होती है। तो लेंज ने क्या कहा कि किसी भी परिपथ में अगर प्रेरित वैद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है तो उसकी दिशा सदैव उस कारण का विरोध करती है जिसके कारण ये उत्पन्न होती है। अब हम देखते हैं कि जो भी हमारा वैद्युत फ्लक्स होता है, फाई की वैल्यू क्या होता है हमारा बी ए कॉस थीटा। अब यहाँ से देखेंगे कि जो हमारा वैद्युत फ्लक्स होता है किस पे निर्भर कर रहा है, बी इंटू ए और कॉस थीटा पे। थीटा क्या होता है हमारा, हमारा क्षेत्रफल और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का हमारा कोण होता है। तो इस फ्लक्स परिवर्तन से हमें पता है कि जो वैद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है फैराडे के नियम से minus D phi by D T होता है। अगर फ्लक्स परिवर्तन होगा तो किसी भी परिपथ में तो उसमें क्या उत्पन्न होगा, हमारा वैद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। वैद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है या फिर प्रेरित वैद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। तो ये वैद्युत वाहक बल या प्रेरित वैद्युत धारा की दिशा सदैव उस कारण का विरोध करती है जिसके कारण ये उत्पन्न होती है। अब यहाँ पे जो हमारा जो ऋणात्मक चिन्ह है वो क्या दिखाता है कि हमेशा ये विरोध करती है जिसके कारण उत्पन्न होती है। यही हमारा लेंज का नियम है कि हमेशा जो भी हमारा प्रेरित विद्युत वाहक बल होगा या प्रेरित विद्युत धारा होगी वो हमेशा उस कारण का विरोध करेगी जिसके कारण ये उत्पन्न हुई है। किसके कारण ये उत्पन्न हुई है? फ्लक्स परिवर्तन की दर के कारण ये उत्पन्न हुई है। तो हमेशा क्या करेगी? फ्लक्स परिवर्तन का विरोध करेगी, क्योंकि इसी के कारण उत्पन्न हुई है और इसी का भी विरोध करेगी। अगर मान लेते हैं हमारा फ्लक्स क्या हो, बढ़ रहा हो, फ्लक्स अगर कहें हमारा फ्लक्स बढ़ रहा है तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा उधर होगी जिधर हमारा फ्लक्स क्या हो जाए, घटे। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा किधर होगी, जो हमारा ई होगी उसकी दिशा क्या होगी, हमेशा उधर होगी जिधर हमारा क्या हो, फाई क्या हो, घट रहा हो। तो हमेशा बस यही हमारा क्या है एक्सप्लेनेशन है इस क्वेश्चन का कि हमेशा जो प्रेरित विद्युत वाहक बल होगा उसकी दिशा उधर होगी जिधर क्या हो हमारा उसका अपोज करे जिसके कारण वो उत्पन्न हुआ। किसके कारण उत्पन्न हुआ है? हमारा फ्लक्स परिवर्तन के कारण उत्पन्न हुआ है। अब फ्लक्स परिवर्तन हो रहा है मतलब फ्लक्स बढ़ रहा है। परिवर्तन मतलब दो चीजें होती हैं, बढ़ना या घटना, स्थिर ना रहना। तो अगर चाहे बढ़े तब भी परिवर्तित हो रहा है। परिवर्तन मतलब कि पहले फ्लक्स एक था, फिर दो हो गया, फिर तीन हो गया, मतलब हर बार फ्लक्स क्या हो, परिवर्तित हो रहा है। तो हमारा क्या हो, फ्लक्स तो परिवर्तित हो रहा है, तो उसकी वजह से फ्लक्स परिवर्तन की वजह से हमारा क्या हो कि प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। अब हमेशा उस कारण का विरोध करेगा जिसके कारण उत्पन्न हुआ। उत्पन्न किसके कारण हुआ? फ्लक्स परिवर्तन के कारण उत्पन्न हुआ है। तो उसकी दिशा हमेशा उधर होती है कि जिस जिधर इसका क्या करे, उसका हमेशा विरोध करे, मतलब फ्लक्स परिवर्तन का विरोध करे। तो इसकी दिशा उधर हो जाएगी जिधर ये फ्लक्स घट रहा हो। फ्लक्स घट रहा हो मतलब कि इसको घटाना चाहेगा, जो एक था उसको ज़ीरो करना चाहेगा या फिर तीन को एक करना चाहेगा, इस दिशा में उसकी प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा उत्पन्न हो जाएगी। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर यही होगा। हमेशा आप याद रखिए कि जो भी लेंज का नियम था वो हमेशा एक ये स्टेटमेंट लिखा होना चाहिए कि किसी परिपथ में वैद्युत वाहक बल अथवा प्रेरित धारा की दिशा सदैव उस कारण का विरोध करती है जिसके कारण उत्पन्न होती है, ठीक? किसके कारण उत्पन्न होती है? फ्लक्स परिवर्तन के कारण उत्पन्न होती है। अब फ्लक्स मान लीजिए बढ़ रहा होगा तो उसकी दिशा इधर होगी जिधर फ्लक्स हमारा घटे। अगर फ्लक्स हम कहें घट रहा होता, अगर हमारा फ्लक्स घट रहा होता तो ठीक तो आप क्या कहते हैं कि फ्लक्स क्या हो, घट रहा है तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा किधर हो जाएगी? प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा उधर होगी जिधर फ्लक्स हमारा क्या हो, बढ़े। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा उधर होगी जिधर फ्लक्स हमारा क्या हो, बढ़ेगा। तो ये हमारा प्रेरित विद्युत वाहक बल फ्लक्स को बढ़ाएगा। अगर फ्लक्स घट रहा होगा तो हमेशा उस कारण का विरोध करेगा जिसके कारण ये उत्पन्न होता है। किसके कारण उत्पन्न हुआ था? फ्लक्स के घटने के कारण उत्पन्न हुआ था, तो उसी का ही विरोध करेगा। तो उसका विरोध करेगा क्या होगा? फ्लक्स को बढ़ाएगा। यही इस क्वेश्चन का हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। अगर एक और एग्जाम्पल हम देखें, यहाँ से हमारे पास एक चुंबक है, ठीक? यहाँ पे हमारे पास एक इस तरह से चुंबक है, ये हमारा क्या है? उत्तरी ध्रुव, ये हमारा दक्षिणी ध्रुव। यहाँ पे देखेंगे हमारे पास एक क्या है? एक धारावाही लूप है, ठीक? अब हमसे पूछा जा रहा है कि इस धारावाही लूप में प्रेरित विद्युत वाहक बल या प्रेरित धारा की दिशा बताइए। अब अगर इसको हमने कहा कि इस हम चुंबक को इस दिशा में हम गति करवाएँगे, तो जैसा कि अगर चुंबक को हम लूप की तरफ गति कराएँ, हमारा क्या है? धारावाही लूप है, ठीक? अभी हमारा धारावाही लूप स्थिर है। यही ये बढ़िया एग्जाम्पल है इस पूरे सिस्टम को समझने का। तो ऐसे जैसे चुंबक हमारे इधर जाएगा तो हम देखेंगे कि इस लूप से जो चुंबकीय क्षेत्रों का ज़्यादा पास करेगा इस दिशा में, हमारे चुंबकीय क्षेत्र उत्तरी ध्रुव से निकलती है, दक्षिणी ध्रुव को जा, जाके मिलती है। तो यहाँ से देखेंगे हमारे जो, जो भी चुंबकीय क्षेत्र होगा इस लूप से ज़्यादा पास करेगा। अगर हम चुंबक को लूप की तरफ गति करवाना स्टार्ट कर देंगे तो ज़्यादा पास होगा तो हमारा फ्लक्स क्या हो जाएगा? बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि हमारा बी क्या हो रहा है? परिवर्तित हो रहा है। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा किधर हो जाएगी? जिधर हमारा फ्लक्स क्या हो, घटे। चूंकि फ्लक्स बढ़ रहा है, बढ़ इसलिए रहा है क्योंकि चुंबक हमारा लूप की तरफ ज़्यादा जा रहा है, तो यहाँ से विद्युत क्षेत्र की जो लाइनें होंगी इस चुंबक से ज़्यादा पास, लूप से ज़्यादा पास करेंगी, तो हमारा फ्लक्स क्या हो जाएगा? बढ़ेगा। अब लेंज के नियम के अनुसार प्रेरित विद्युत वाहक या प्रेरित धारा की दिशा उधर होगी जिधर क्या हो, फ्लक्स हमारा घटे। तो फ्लक्स हमारा घटना है तो प्रेरित विद्युत वाहक बल इसमें किस दिशा में बहेगा हमारा? अब हमें क्या चाहिए कि इसको हमें दूर भेजना है, तभी तो फ्लक्स घटेगा, इसको हमें दूर भेजना है। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा इधर हो जाएगी कि इस चुंबक को इस दिशा में, इसके विपरीत दिशा में ढकेले। तो इस दिशा में करने के लिए इसमें धारा हमारा क्या हो, वामावर्त दिशा में बहेगी। धारा की दिशा में उंगली करेंगे तो अंगूठा हमारा क्या देगा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा देगा, तो अंगूठा हमारा इसके विपरीत दिशा में जाएगा। तो इसमें हमारा धारा क्या हो जाएगी, हमारा वामावर्त दिशा में जाएगी और ये हमेशा उस कारण का विरोध करेगी जिसके कारण ये उत्पन्न होता है। यही इसका आंसर हो जाता है। तो लेंज का नियम ये होता है और उसका एप्लीकेशन हमने देखा कि कैसे इसको हम यूज करते हैं। यही हमारा आंसर हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।